हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज इस वीडियो में हमारे पास आ चुका है वीवो का लेटेस्ट Vivo X100 phone, जो कि out of the box funtouch OS 14 के साथ आता है। इसमें बहुत सारे नए और अमेजिंग features हैं, कैमरा के भी बहुत सारे features हैं जो कि आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको नया funtouch OS 14 ही दिखा देता हूँ। ये कंट्रोल सेंटर मुझे सबसे ज्यादा अच्छा लगा, जो कि ट्रांसपेरेंट है और काफी ज्यादा मॉडर्न दिखता है। वीवो ने इस फोन में आपको अपना डायलर दिया है, गूगल डायलर नहीं दिया। तो अगर आप सेटिंग्स में जाएंगे तो आप यहाँ पर ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग एनेबल कर सकते हैं और बिना कोई अनाउंसमेंट के भी यहाँ पर रिकॉर्डिंग हो जाएगा। वैसे कॉलिंग के लिए एक नया और बहुत अच्छा फीचर वीवो ने इस फोन में आपको दिया है, वॉइस आइसोलेशन का। सेटिंग्स में अगर आप शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी के अंदर जाएंगे, यहाँ पर आपको वॉइस आइसोलेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। बाय डिफॉल्ट ये डिसेबल है, इसको आप यहाँ से एनेबल कर सकते हैं। आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं फ्लोटिंग बटन से या फिर इसको हमेशा के लिए ऑन भी कर सकते हैं। बेसिकली अगर आप कहीं ट्रैफिक में हैं, बैकग्राउंड में बहुत ज्यादा शोर है, तो आपको इस फीचर को एनेबल कर देना है और आपकी आवाज बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। इस नए funtouch OS 14 में वीवो ने आपको एक स्मार्ट साइड बार दे दिया है, जो कि मुझे तो बहुत सुंदर लगा। यहाँ पर टैप करके आप सारी की सारी ऐप्स देख सकते हैं और इस साइड बार का बेस्ट फीचर जो मुझे लगता है कि अगर आप यहाँ से कोई भी ऐप ओपन करते हैं वो डायरेक्टली एक फ्लोटिंग विंडो की फॉर्म में ओपन होती है। वैसे फ्लोटिंग विंडो ओपन करने के लिए आप किसी भी ऐप को इस तरीके से रिसेंट्स में जा सकते हैं और यहाँ पर टैप करके स्मॉल विंडो का ऑप्शन है, इस पे अगर आप टैप करेंगे तो भी वो ऐप फ्लोटिंग विंडो में ओपन हो जाएगा। इस साइड बार का एक और फीचर है जो मुझे बहुत अच्छा लगता है। अगर आप सेटिंग्स में शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी के अंदर स्मार्ट साइड बार में जाएंगे, आप शो रिसेंट ऐप्स को एनेबल कर सकते हैं। इसको अगर आप एनेबल करेंगे तो आपने जो भी दो रिसेंट ऐप्स ओपन की हैं वो हमेशा आपके साइड बार के यहाँ पर ऊपर रहेगी। जैसे कि एक क्रोम है, अगर मान लीजिए मैं एक और कोई ऐप यहाँ पर ओपन करता हूँ, इसके बाद इसको क्लोज कर देता हूँ, तो वो भी यहाँ पर रिसेंट ऐप्स के अंदर आ जाएगी। इस फोन में आपको ये सुंदर सा कर्व डिस्प्ले तो मिलता ही है, उसको और सुंदर बनाने के लिए सेटिंग्स में डायनेमिक इफेक्ट्स के अंदर एम्बिएंट लाइट इफेक्ट्स का ऑप्शन आपको मिल जाता है, जिसके अंदर आप एज लाइटिंग इफेक्ट्स को एनेबल कर सकते हैं। जैसे कि म्यूजिक के लिए आप कुछ इस तरीके के इफेक्ट्स को एनेबल कर सकते हैं। ऐसे ही इनकमिंग कॉल्स के लिए भी आपको यहाँ पर डिफरेंट इफेक्ट्स दिए गए हैं और नोटिफिकेशंस के लिए भी आप इनको यूज कर सकते हैं। कुछ नए वॉलपेपर्स भी वीवो ने इस फोन में आपको दिए हैं। अगर आप होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके वॉलपेपर्स में जाएंगे तो यहाँ पर आपको लाइव वॉलपेपर्स दिए गए हैं। ये जो बाय डिफॉल्ट लगा आता है, एक ये कलर है और दूसरा आप ये वाले कलर में भी इसको एनेबल कर सकते हैं। और जब भी आप फोन को अनलॉक करते हैं तो कुछ इस तरीके का लाइव एनिमेशन आपको दिखता है। कुछ और इंटरेस्टिंग वॉलपेपर्स हैं, जिसके यहाँ पर अगर आप थ्री डॉट्स पे टैप करेंगे तो आपको काइनेटिक वॉलपेपर्स दिए गए हैं, जिसके अंदर आप अपना स्टेप काउंट सेटअप कर सकते हैं, मतलब कि 4000 या 10000 स्टेप्स जितने भी आप हर रोज चलना चाहते हैं। और जैसे जैसे आप वो स्टेप को कंप्लीट करते रहेंगे ये फ्लावर जो है वो उसी तरीके से ब्लूम करता रहेगा और लास्ट में पूरे दिन का जब आपका स्टेप काउंट कंप्लीट हो जाएगा तो फ्लावर जो है वो कंप्लीटली ब्लूम करके आपको एक अच्छा सा दिख जाएगा। नए ऑलवेज ऑन डिस्प्लेस भी वीवो ने इसमें आपको दिए हैं। सेटिंग्स में अगर आप लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर में जाएंगे, यहाँ पर आपको एओडी का ऑप्शन मिल जाएगा। बाय डिफॉल्ट वैसे ये डिसेबल है तो इसको यहाँ से एनेबल कर लीजिए। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको वॉलपेपर वाले एओडीज मिल जाते हैं। मतलब जैसा आपने वॉलपेपर सेट किया है ऑलमोस्ट वैसा ही एओडी है, ये थोड़ा बहुत आईफोन की तरह आपको लग सकता है। यहाँ पर कुछ एनिमेटेड एओडीज भी हैं, मतलब कुछ एनिमेशन आपको एओडी के अंदर देखने के लिए मिलता है, जैसे कि ये वाला है या फिर सेंसरी क्लॉक का एक एओडी है जो कि टाइम के साथ ऑटोमेटिकली चेंज होता रहता है। इस फोन में लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन के भी नए ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। अगर आप कस्टम लॉक स्क्रीन पे जाएंगे तो यहाँ पर अपने पसंद का आप क्लॉक का फॉन्ट चूज कर सकते हैं, स्टाइल चूज कर सकते हैं कि कहां पर आपको दिखाना है। इवन अगर आपको कलर चेंज करना है उसका ऑप्शन भी यहां पर आपको दिया गया है। ये ऑप्शन भी काफी हद तक आईफोन जैसा दिखता है। एक और इंपॉर्टेंट ऑप्शन आपको बताता हूं, वैसे ये फोन 120 वोल्ट के फास्ट चार्जर के साथ आता है, लेकिन बाय डिफॉल्ट ये फोन हमेशा फास्ट चार्ज नहीं होता। उसको एनेबल करने के लिए आपको सेटिंग्स में बैटरी के अंदर, बैटरी हेल्थ एंड चार्जिंग के अंदर फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन मिलता है, जिसको आपको यहाँ से एनेबल करना पड़ेगा। उसके बाद ही आपका फोन बढ़िया से फास्ट चार्ज होगा। इस फोन में नया गैलरी ऐप भी आपको दिया गया है, जिसके अंदर बहुत इंटरेस्टिंग ऑप्शंस हैं। जैसे कि अगर आप सेटिंग्स में जाएंगे तो आप screen stays on while viewing images को सेलेक्ट कर सकते हैं, मतलब जब तक आप कोई फोटो देख रहे हैं आपका स्क्रीन बंद नहीं होगा। ऐसे ही आपके पास हिडन फोटोज का ऑप्शन है, आप फोटोज को हाइड करके उनके ऊपर यहाँ पर पासवर्ड भी लगा सकते हैं। और एक और ऑप्शन जो आपको बहुत अच्छा लगेगा, अब आपको ऑब्जेक्ट इरेजर का ऑप्शन भी मिल गया है। कोई भी फोटो को ओपन करके अगर आप एडिट में जाते हैं तो यहाँ पर आपको इरेज का ऑप्शन दिया गया है। इमेज में किसी भी चीज को आपको इस तरीके से शेड कर देना है जिसको आपको हटाना है, और फोन एआई की मदद से इमेज में से उस ऑब्जेक्ट को हटा देगा। एक और इंपॉर्टेंट चीज आपको बताता हूं दोस्तों, ये फोन जो है वो एलटीपीओ डिस्प्ले के साथ आता है। सेटिंग्स में अगर आप डिस्प्ले में जाएंगे तो यहाँ पर आपको रिफ्रेश रेट के अंदर 60 या 120 हर्ट्ज सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलता है, लेकिन मैं आपको बोलूंगा कि इसको हमेशा स्मार्ट स्विच पे रखिए, क्योंकि ये फोन का रिफ्रेश रेट ऑटोमेटिकली 1 हर्ट्ज से लेके 120 तक स्विच कर सकता है, तो इसको परमानेंट सेट कर देंगे तो आपको उतना अच्छा एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा। एक और नया ऑप्शन जो मैंने इस फोन में देखा, अगर आप कंट्रोल सेंटर में जाएंगे तो आपको adapt to ambient light colour temperature का ऑप्शन दिया गया है, जिसके अडेप्टिव ब्राइटनेस का ऑप्शन होता है, जिससे ब्राइटनेस ऑटोमेटिकली चेंज होता है। इसको अगर आप एनेबल करेंगे तो ऑटोमेटिकली कलर टेम्परेचर चेंज होगा आपके एनवायरनमेंट के हिसाब से। सेटिंग्स में डिस्प्ले के अंदर वैसे आपको विजुअल एनहेंसमेंट का ऑप्शन भी दिया गया है, इसको अगर आप एनेबल करेंगे तो फोन के ऊपर अगर आप कोई भी वीडियोस देख रहे हैं तो बेहतर कलर्स आपको मिल जाएंगे, जैसे कि यूट्यूब या नेटफ्लिक्स के अंदर। और आपकी आईज की प्रोटेक्शन के लिए भी इस फोन में एक और बढ़िया फीचर आपको दिया गया है, जो कि है एंटी फैटीग ब्राइटनेस का। इसको यूज करने के लिए आपको ऑटो ब्राइटनेस को एनेबल रखना होगा। बेसिकली अगर आप फोन को लंबे टाइम के लिए यूज कर रहे हैं तो फोन जो है इंटेलिजेंटली ब्राइटनेस को कम या ज्यादा करता रहता है, ताकि आपकी आंखों पर ज्यादा असर नहीं पड़े। साउंड या वॉल्यूम के रिलेटेड भी एक इंटरेस्टिंग फीचर आपको मिलता है। सेटिंग्स में साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आपको वॉल्यूम एडजस्टमेंट पर ऐप का ऑप्शन दिया गया है। इसको अगर आप एनेबल करेंगे तो आप हर ऐप की वॉल्यूम अलग-अलग से कंट्रोल कर सकते हैं, जैसे कि विंडोज में होता है वैसा ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। एक और अच्छा ऑप्शन यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन में अगर आप साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट में जाएंगे तो आपको ऑडियो रिडायरेक्ट का दिया गया है। अगर आप किसी एक ऐप का साउंड किसी दूसरे डिवाइस के ऊपर प्ले करना चाहते हैं, जैसे कि मान लीजिए आप कोई म्यूजिक प्ले कर रहे हैं जिसको आपको स्पीकर के ऊपर प्ले करना है, लेकिन आप चाहते हैं कि बाकी सब फोन की जो ऑडियो है वो आपके फोन से ही प्ले हो, वो चीज आप इस फीचर की मदद से कर सकते हैं। कुछ और कस्टमाइजेशन की बात करें तो होम स्क्रीन के ऊपर लॉन्ग टैप करके अगर आप कलर एंड स्टाइल के अंदर जाते हैं तो आप system and app UI colour को एनेबल कर सकते हैं। बेसिकली यहाँ पर आपको कौन सा कलर मिलता है उसको आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इवन इसी कलर को आप आइकन्स के ऊपर अप्लाई करके थीम्ड आइकन्स का फीचर भी यूज कर सकते हैं। बहुत सारे एनिमेशंस और डायनेमिक इफेक्ट्स का ऑप्शन आपको सेटिंग्स में मिल जाता है, जैसे कि होम स्क्रीन का ट्रांजिशन क्या लगाना है, फिंगरप्रिंट आइकन का एनिमेशन कैसा है, ऐसे ही फेस अनलॉक जब आप यूज करते हैं तो कैसा एनिमेशन आता है और चार्जिंग के एनिमेशंस कैसे हैं। काफी सारी ऑप्शंस आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। सेटिंग्स में डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर आपको स्टेटस बार को भी कस्टमाइज करने का ऑप्शन मिल जाता है। आप real time network speed enable कर सकते हैं या फिर बैटरी परसेंटेज आपको किस तरीके से दिखता है उसको भी यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ऐप क्लोन या डुअल ऐप्स का फीचर भी आपको दिया गया है। सेटिंग्स में अगर आप ऐप्स के अंदर जाएंगे तो आपको ऐप क्लोन का ऑप्शन मिल जाएगा। ऑलमोस्ट हर ऐप को आप यहाँ पर क्लोन कर सकते हैं, Social Media, वीडियो स्ट्रीमिंग या बैंकिंग ऐप्स को। सिक्योरिटी के लिए एक बहुत अच्छा फीचर आपको सेटिंग्स में प्राइवेसी के अंदर मिल जाता है, अनलॉक टू पावर ऑफ का। बेसिकली अगर आपका फोन कोई चोरी कर लेता है तो वो आपके फोन को बंद नहीं कर पाएगा जब तक उसको आपके फोन का पासवर्ड नहीं पता और उसको अनलॉक नहीं कर देता। सेटिंग्स में सिक्योरिटी के अंदर आपको प्राइवेसी एंड ऐप एनक्रिप्शन का ऑप्शन भी मिलता है, जिसको एनेबल करने के बाद आप यहाँ पर ऐप लॉक या ऐप हाइड जैसे features यूज कर सकते हैं। एक बहुत यूजफुल जेस्चर शॉर्टकट आपको मिल जाता है सेटिंग्स में। शॉर्टकट्स के अंदर अगर आप जाएंगे तो स्मार्ट मोशन के अंदर आपको shake to turn on flash का ऑप्शन दिया गया है। इस तरीके से फोन को दो बार शेक करके आप फ्लैश को ऑन कर सकते हैं। वैसे इसी तरीके से फ्लैश बंद नहीं होता है। अगर आप गेमिंग करते हैं तो बहुत बढ़िया सा गेमिंग मोड यहाँ पर आपको मिल जाता है, जिसमें आप बूस्ट एनेबल कर सकते हैं, ई स्पोर्ट्स मोड एनेबल कर सकते हैं, इवन फोर डी गेम वाइब्रेशन और वॉइस चेंजर जैसे ऑप्शंस भी यहाँ पर आपको दिए गए हैं। गेमिंग असिस्टेंट में जो सबसे बढ़िया फीचर है वो है गेम फ्रेम इंटरपोलेशन का। बेसिकली आप किसी भी गेम को हाई रिफ्रेश रेट के ऊपर प्ले कर सकते हैं। वैसे तो बाय डिफॉल्ट ही इस फोन में BGMI 90 FPS पे चलता है, लेकिन अगर आप इसको एनेबल करेंगे तो आप इस फोन में 120 FPS पे भी BGMI play कर सकते हैं। और गेमिंग के लिए एक और बढ़िया फीचर जो मुझे लगता है वो है मोशन कंट्रोल का। बेसिकली बहुत सारे जेस्चर्स या मोशन की मदद से भी आप कुछ एक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं गेम के अंदर। आप टिल्ट कर सकते हैं, फोन को रेज कर सकते हैं या फिर पुश या पुल भी कर सकते हैं और कोई एक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं। डायरेक्ट वाईफाई टेथरिंग का फीचर भी आपको इस फोन में मिल जाता है, मतलब कि जब आपका वाईफाई ऑन है, अगर आप हॉटस्पॉट को ऑन करते हैं तो वाईफाई बंद नहीं होता, बल्कि हॉटस्पॉट की मदद से आप अपने वाईफाई को आगे शेयर कर सकते हैं। और एस कैप्चर का ऑप्शन भी इस फोन में आपको दिया गया है, जिसकी मदद से आप फनी स्क्रीनशॉट कैप्चर कर सकते हैं, लॉन्ग स्क्रीनशॉट कैप्चर कर सकते हैं, इवन जीआईएफ रिकॉर्ड करने का ऑप्शन भी इसके अंदर आपको मिलता है। चलिए अब कैमरा के कुछ इंटरेस्टिंग features आपको बताता हूं दोस्तों। सबसे पहली अच्छी चीज तो ये है कि इसमें आपको 0.6x से लेके 1x, 2x, 3x, 10x और इवन 100x तक का जूम ऑप्शंस दिए गए हैं। और क्योंकि यहाँ पर तीन बढ़िया हाई रेजोल्यूशन वाले डेडिकेटेड कैमरास हैं आप तीनों ही कैमरा से 4K 60 FPS videos capture कर सकते हैं। अल्ट्रा वाइड, नॉर्मल या 3x तीनों कैमरा इसको सपोर्ट करते हैं। इस फोन में आपको ये सुपर मैक्रो मोड मिल जाता है जो कि एक्चुअली जूम इन करके काम करता है टेलीफोटो लेंस के साथ और बहुत अच्छी फोटोज इसके साथ आप कैप्चर कर सकते हैं। इवन पोर्ट्रेट मोड के अंदर भी आपको बहुत अच्छी ऑप्शंस दे रखी हैं, जैसे कि आप लेंस के फोकल लेंथ के हिसाब से यहाँ पर जूम इन करके फोटोज कैप्चर कर सकते हैं और इवन जो ब्लर अप्लाई होता है उसका लुक आप चेंज कर सकते हैं। बहुत सारे अच्छे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। नाइट मोड के अंदर भी बहुत सारे अच्छे ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे, जिसके एस्ट्रो मोड अगर आपको यूज करना है या फिर सुपर मून मोड है मून को कैप्चर करने के लिए। इवन यहाँ पर बहुत सारे लॉन्ग एक्सपोजर वाले ऑप्शंस भी दिए गए हैं जिसकी मदद से आप कुछ इस तरीके की फोटोज कैप्चर कर सकते हैं। कैमरा का सबसे बेस्ट फीचर मुझे लगा सिनेमैटिक पोर्ट्रेट वीडियोस का। इस मोड में अगर आप पोर्ट्रेट वीडियोस कैप्चर करते हैं तो एक इंटरेस्टिंग ऑप्शन आपको मिल जाता है गैलरी ऐप के अंदर। अगर आप एडिटिंग में जाएंगे तो आप बाद में वीडियोस के अंदर भी फोकस चेंज कर सकते हैं, जैसे कि पोर्ट्रेट फोटोज के अंदर आप बाद में फोकस चेंज कर सकते हैं, ऐसे ही यहाँ पर वीडियो के अंदर भी फोकस चेंज करने का ऑप्शन आपको दिया गया है। और एक और बढ़िया फोटोग्राफी मोड यहाँ पर आपको लैंडस्केप एंड आर्किटेक्ट मोड दिया गया है। बेसिकली अगर आप लैंडस्केप या बिल्डिंग्स को कैप्चर कर रहे हैं, फोन जो है वो इंटेलिजेंटली फोटो को एडिट कर देता है और उनका पर्सपेक्टिव वगैरह सही करके आपको एक बेहतर फोटो दे देता है। चलिए दोस्तों, अभी के इस वीडियो में यही था। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना चाहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।